मॉली और इशान ने जहां फैसला किया है कि वो अपने जिन्दकी को नए दोर से शुरुआत करेंगे वही मॉली और इशान भगवान से आशिरवात लेनी मंदिर आए है दोनों भगवान से दुआ करते हैं कि उनके जिन्दगी में खुशाली बनी रही और इशान मिश्ट को अपने बेटी के रूप पे अपना ले वही पंडित जीग भी मॉली और इशान को दक्षिना में लाल चुनरी उड़ाते हैं और सदा सुहागन का आशिरवात देते हैं अब आके कुछ ऐसा होगा जिसे देख मॉली के होश उड़ जाते हैं मॉली दूर से देखती हैं कि कुनाल और परी पूशा कर रहे हैं और वहाँ नंदिनी को नई देख मॉली थोड़ी परिशान हो जाती है और मॉली जब वहाँ एक तस्वीर को दीखती है तो मॉली के आखों से आसू रुकते ही नहीं क्योंकि वह तस्वीर होती है उसके सहेली नंदिनी की वही अब नंदिनी से जुड़े सारी यादे मॉली को याद आने लगी है कल अब मॉली अपने आपको कैसे समालती है ये देखना होगा बहत इंट्रेस्टिंग टेलेविशन की लीडिस न्यूज और गॉसिप के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब ज़रूर करें की झाईब मॉली आपको माले बहरों होगीutos जज़ दोल्हçarका बालती है अब प्रोड़्य बालती है बालती है की खिए मोर्ण हमातrichten झाल झाल झाल